ऐसी वाणी बोलिए मन का पाखोय, औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए कबीरा, आपहु शीतल होए। आदरणीय प्राचार्य महोदय, ज्ञान की गंगा बहाने वाले श्रद्धेय गुरुजन और मेरे प्यारे साथियों, आज हिंदी दिवस के पावन अवसर पर मैं omprakash goswami आपके समक्ष कुछ शब्द सुमन समर्पित करना चाहता हूं। साथियों, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया था। इसलिए हर वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। राजभाषा शब्द राज एवं भाषा से मिलकर बना है। राज का अर्थ है शासन यानी सरकार। इस प्रकार राजभाषा का अर्थ हुआ वह भाषा जो राजकीय कामकाज में प्रयोग की जाती है। राजभाषा को कार्यालयी भाषा भी कहा जा सकता है। हिंदी को राजभाषा का दर्जा तो दिया गया है, लेकिन उसका प्रयोग समुचित रूप से नहीं किया जा रहा है। इसका कारण है अंग्रेजी मानसिकता वाले लोग जो हिंदी के मुकाबले अंग्रेजी को अधिक अहमियत देते हैं। ऐसी मानसिकता वाले लोग अंग्रेजी के प्रयोग में अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं। जब तक ऐसी मानसिकता वाले लोग उच्च पदों पर आसीन रहेंगे तब तक हिंदी को उचित सम्मान मिलना मुमकिन नहीं है। लोगों को अपनी सोच बदलनी होगी, अपनी भारतीय संस्कृति को समझना होगा। स्वतंत्रता प्राप्ति में हिंदी के योगदान को हृदय से अनुभव करना होगा एवं उसके समुचित प्रयोग से कृतज्ञता व्यक्त करते हुए समीचीन प्रचार प्रसार करना होगा। हिंदी ही वह भाषा है जिसने देश को एकता सूत्र में बांधकर गुलामी के बंधन से मुक्त कराया। हिंदी ही वह भाषा है जिसमें लोक मंगल और लोक रंजन की शीतल सरिता प्रवाहित है। हिंदी का साहित्य सत्यम शिवम सुंदरम की भावना से सराबोर सुरसरिता की अविरल पावन धारा है। वैज्ञानिकता से समन्वित देवनागरी जिसकी लिपि है, पाणिनि के प्राण स्वरूप परिष्कृत जिसका व्याकरण है।
सवैये सुसज्जित रसखान है, कबीर की साखी है हिंदी। लोकनायक तुलसी की मंगल कामना, सूरदास का वात्सल्य है हिंदी। मीरा की वीणा से निसृत, माधव का मधु पुकार है हिंदी, माधव का मधु पुकार है हिंदी। संकोच छोड़िए, मानसिकता बदलो, हिंदी का करो वर्ण, प्रगति पथ पर बढ़े चलो। अंत में मैं इतना ही कहना चाहूँगा, निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटे न हिय को सूल। जय हिंदी, जय हिंद।